हाई एवरिबन आज हम हालू के लच्छे नमकीन रेटिपी लेके हैं जो बहुत ही आसाने बनान और खाने में बहुत ही टेश्ट ही है आप इस तरह से बना के डिब्बे में भरके खा सकते हैं महीने फ़र तक सबी को बहुत ही पसंद आएगा और पांस मिनिट में बना के शुरू करते हैं सबसे पहले आलू ले लिया है आलू को धोके साफ करके ले लिया है आलू से हम सिलका हटा के ले लेंगे इस तरह से आलू का छिलका हटा के दो तिन बर अच्छी तरह से धो लिया है दूसरा बाउल ले लिया है इसमें पानी डाल देंगे आधा नीबू ले ल अब इसको पास मिनिट हम इसी तरह से पानी में कवर करके रख देंगे, पास मिनिट हो गई है, अब ढ़कन को हटा लेंगे, इस तरह से रखने से आलू की जो गंदेगी होती है, बो निकल जाती है, या बिछा लिया है, अब आलू को हम इस तरह से पोश्च के ले लेंगे, अच्छी तरह Been tu lé2 से गरम करके ले रेसा ले6-2 लिया है अबकी रेम एक आलू के लख्षश देना तक वी आशाना दिया है। यह चाहना परलättर पभलता हैं। उन्हें गरम ही चीछलना एक लूरता हैं। देखिये लच्खे हमारी काले नहीं परे, एकदम सफेदी है, फिराई होगई है, अब हम निकाल लेंगे देखिये मैं पास से दिखा रही हूँ कितनी बड़िया बनी है, और सभी को इसी तरह से रेडी करके ले लेंगे देखिए सभी लच्षे को हमने बना के रेडी कर लिया है एकदूम लो कर देंगे और मॉमफली के दाने लीचा छाइच तरहstudy को सका हमें मॉमफली को ढूद लेना है देखिए मॉमफली क भूद लिया है और मॉमफली का कलर भी शेंज हो गई है अब हम निकाल लेंगे देखिए पास से दिखा रही है कलर कैसे चेंज हो गई है इस्टा ओइल हम निकाल लेंगे इस तरह से करी पत्ता ले लिया है वो डाल देंगे करी पत्ता को भी फ्राइ कर लेंगे क्रिस्टी होने तक बहुत ही तेश्टी लगता है कड़ी पक्ता इसके अंडर फ्राई हो गई है कलर भी चेंज हो गई है अब हम निकाल लेंगे ये रेडी कल लिया है कितनी बढ़िया बनी है अब इसकी आवाज सुना रही है देखे कैसा आवाज आ रही है इसको और चटपटा बनाने के लिए सुआदनुसर नमक मिलाएंगे और अधिचमच लाल मिच पाउडर मिक्स कल लिया है मैं दिखा देती हूँ कितनी क्रिस्पी बना है देखिए इस तरह से बना के अब डिब्बे में भरके रख सकते हैं इस होली पर खा सकते हैं सबी को बहुत ही पसंद आएगा अब मेहमन को भी खिला सकते हैं बहुत ही आसान पास मिनिट में बना के रेडी कर सकते हैं अगर मेरी रेसेपी आपको पसंद आए तो नहीं रेसेपी देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब जरूर कर देजागा आप चलिए अगली वीडियो पर मिलते हैं बाई